चवालीस नंबर के श्लोक में भक्तामर स्तोत्र के अंदर आइएगा। बड़ी श्रद्धा के साथ हाथ जोड़कर <clears throat> श्लोक पढ़ेंगे। अम्भो निधौक्षुभित भीषण नक्र चक्र पाठीन पीठ भयदोल्वण वाडवाग्नौ रंगतरंग शिखर स्थित यान पात्रास्त्रासं विहाय भवता स्मरणात् ब्रजंती। भगवान के नाम मात्र में इतनी शक्ति है। अम्भो निधो समुद्र के अंदर जिसमें लबालब जल भरा होता है, ऐसे समुद्र के अंदर कैसा समुद्र? क्षुभित भीषण नक्र चक्र पाठीन पीठ भय दोलवण वाड वाग्नौ, जहां पर खूब क्षोभ को प्राप्त हुए बहुत सारे मगरमच्छ एकदम उछल रहे हैं और जिस समुद्र के अंदर बड़वा नल अग्नि भड़क रही है, तमाम मछलियां इधर उधर घूम रही हैं और उस समुद्र में रंगत तरंग शिखर शिखर स्थित यान पात्र, खूब चंचल लहरों के ऊपर अगर किसी का जहाज, पानी का जहाज चल रहा है, पहले तो पानी के जहाज से यात्रा करते थे लोग और विदेशों में जाकर के धन कमाते थे, वह जलयान चंचल लहरों के अग्रभाग पर स्थित होकर के गमन कर रहे हैं और उनके अंदर यात्री हैं, मनुष्य उनके अंदर जलयानों में यात्रा कर रहे हैं। ऐसे मनुष्य भवतः स्मरणात् त्रासम विहाय, हे भगवान आपके स्मरण करने मात्र से त्रासम विहाय, डर को छोड़ देते हैं, डर को छोड़कर यानी भय मुक्त होकर के ब्रजंती यात्रा करने में सक्षम हो जाते हैं, अर्थात उनके जहाज डूब नहीं पाते और वे लक्ष्य को प्राप्त करके और समुद्र के तट पर आ जाते हैं, निर्विघ्न यात्रा परिपूर्ण हो जाती है। भगवान के नाम मात्र का ऐसा फल बताया। अपने को मन के अंदर तव पादौ मम हृदय, इसीलिए तो कहा गया है कि हे भगवान आपके चरण कमल मेरे हृदय में विराजमान हो जाएं। तो जो भक्त ऐसे ही भगवान के नाम को, उनके चरणों को, उनके स्मरण को अपने हृदय में धारण करते हैं, तो ये सब छोटी छोटी चीजें, ये छोटे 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 संकट ये निर्भय होकर के भी पार कर जाते हैं। ऐसे ही भगवान कौन? आदिनाथ। अब उन्हीं का तो अक्षय तृतीया पर्व आ रहा है। ऐसे भगवान के नाम का स्मरण करने से भक्तों के कष्ट दूर हो जाते हैं। मैंने एक साक्षात चमत्कार देखा है। बंधुओं, हम भी हस्तिनापुर से अयोध्या की ओर जा रहे थे और बिजनौर तक पहुंचे। बिजनौर में बैराज है, जहाँ से गंगा नहर का जल बड़े प्रवाह के साथ छोड़ा जाता है। हम लोग उस बैराज के ऊपर थे। अकस्मात देखा कि उस गंगा में एक आदमी डूब रहा था। <clears throat> डूब रहा था, हम लोगों ने भी देखा और उस व्यक्ति ने एकदम देखा बैराज पर कोई सरस्वती माता हैं और उसने जोर से चिल्ला करके आवाज लगाई, अम्मा मुझे बचा लो, मैं डूब रहा हूँ, अम्मा मुझे बचा लो, मैं डूब रहा हूँ। एकदम आवाज आई और अम्मा की एक कृपा दृष्टि भक्त पर पड़ी। ज्ञानमती माता जी, हम लोग जा रहे थे माता जी के साथ अयोध्या की ओर, ये साक्षात चमत्कार की घटना मैं आपको बता रही हूँ। और एक बार उस व्यक्ति की ओर कृपा दृष्टि डालकर पूज्य माता जी ने देखा, रक्षा मंत्र पढ़ा, मन के अंदर भावना भाई कि इतने प्रवाह में बह रहा है, किसी तरह से इसकी रक्षा हो जाए। भव्यात्माओं, आप जान करके आश्चर्य करेंगे, उस प्रवाह में भी न जाने कौन सी लकड़ी का सहारा उस व्यक्ति को मिल गया और वो थोड़ी देर में उस नदी के नहर के किनारे पहुंच करके उसकी जान बच गई। थोड़ी देर में ही हम उस बैराज से ही पार हो रहे थे। मन के अंदर पूज्य माता जी यही सोच रही थी, इस व्यक्ति की रक्षा हो जाए, इसने अपने प्राणों की भिक्षा मांगी है, मैं कैसे इसको प्राणदान दे सकती हूँ। और थोड़ी देर में आकर एकदम चरणों में लौट गया वह प्राणी। माता आपने आज अम्मा मेरी रक्षा कर ली। एक कृपा दृष्टि रही, यानी जिनके हृदय में प्रभु का नाम था, शाश्वत तीर्थ अयोध्या की ओर बढ़ते हुए कदम चलाती हुई ज्ञानमती माता जी ने उन प्रभु ऋषभ देव का स्मरण किया। ओम नमो अरिहंताणम अमुम रक्ष रक्ष हुम फट स्वाहा, और उस प्राणी की रक्षा हो गई। तो हम तो इन आचार्य मानतुंग स्वामी की पंक्तियों को पढ़ते हैं, लेकिन आज भी जिन्होंने अपने हृदय में ऐसे भगवान को, मृत्युंजयी भगवान को अपने हृदय में धारण किया, उनकी कृपा दृष्टि से दूसरे भव्यात्मा भी ऐसे समुद्र से, नहरों से और बैराज के बहाव से भी, जहां बहुत तेजी से पानी छोड़ा जाता है और गंगा नहर नहर में बहता है। हमने वह दृश्य वास्तव में देखा। आज इस श्लोक को पढ़ते हुए स्मरण में आ गया कि जब निश्चल भाव से एकदम एकाग्र होकर के ऐसे श्लोक का स्मरण किया होगा मानतुंग स्वामी ने, तो उनके अचानक ही बंधन टूट गए। यानी संसार समुद्र में मैं भगवान डूब रहा हूं, अब इसमें से मुझे तैरना है, बाहर निकलना है। ऐसी भावना के साथ आचार्य देव ने इन श्लोकों को हमें स्मरण कराया। भव्यात्माओं, दुख रूपी समुद्र में ये प्राणी हर क्षण डूब रहा है, तैर रहा है। तो ऐसे में आज जो वैश्विक महामारी से निपटने के लिए आप लोग दुखी हो रहे हैं, कष्ट में हैं, कष्ट है इसमें निश्चित बात है, लेकिन ये भगवान का नाम ही इससे निजात दिला सकता है, इसको दूर कर सकता है, इस संकट से, इस बाधा से, इस कष्ट से आपको बचा सकता है। ऐसी भावना रखते हुए आप प्रतिदिन भक्तामर स्तोत्र का पाठ करें।